Hello everyone, I am Swati Deshwal, welcome to the Square Root Academy. आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं Full Subtractor Circuit. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया है, किसी भी Combinational Circuit को डिज़ाइन करने के हमारे पास पाँच स्टेप थे, जिसमें पहला स्टेप क्या था, identify number of inputs and output. तो चलिए Full Subtractor Circuit में देखते हैं कि हमारे पास कितनी इनपुट होंगी और कितनी आउटपुट होगी। तो चलिए हम देखते हैं, ये हमारा सपोज कोई Full Subtractor का सर्किट है। Full Subtractor में हम क्या करते हैं, तीन बिट में सब्ट्रैक्शन करते हैं। तो हमारे पास इनपुट कितनी होंगी, तीन। कौन कौन सी इनपुट होंगे हमारे पास, ए बी एंड सी। साथ में हमें आउटपुट में हमें क्या चाहिए होता है, जब भी हम किसी चीज़ को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें आउटपुट में क्या चाहिए होता है, एक तो जो उसका डिफरेंस आए, यानी कि जो हमारा रिजल्ट आए एक वो, साथ में हमने कोई बिट है उसको बोरो किया है कि नहीं किया है। तो इसका मतलब हमारे पास आउटपुट कितनी है, हमारे पास आउटपुट है दो। तो, तो आउटपुट हमारी कौन कौन सी है, एक डिफरेंस एक बोरो। इनपुट हमारे पास कितनी है, तीन, आउटपुट हमारे पास कितनी है, दो। फिर Combinational Circuit को डिज़ाइन करने का सेकंड स्टेप हमारा क्या था, हम लिखते हैं ट्रुथ टेबल को। ट्रुथ टेबल में हम क्या लिखते हैं कि अगर जितनी नंबर ऑफ इनपुट है उनके हिसाब से हमारे पास कितनी नंबर ऑफ स्टेट होंगी। यहाँ पे हमारे पास number of state, number of input कितनी है, तीन, तो नंबर ऑफ स्टेट हमारी कितनी होंगी, आठ स्टेट होंगी हमारे पास। वो कौन कौन सी होंगी, वो जीरो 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 से लेकर के वन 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 तक होंगी। साथ में हमें आउटपुट पे क्या चाहिए, एक डिफरेंस चाहिए, एक हमें बोरो चाहिए। तो हमारे पास नंबर ऑफ इनपुट क्या है, तीन है, तो हमारे पास स्टेट कौन कौन सी होंगी, जीरो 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 से लेकर के वन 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 तक। तो सपोज अगर हमारे इनपुट पे जीरो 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 है, ए बी सी तीनों की तीनों इनपुट ही अगर हमारी जीरो है तो उनका डिफरेंस कितना आएगा, जीरो। ये हमने जो बाइनरी सब्ट्रैक्शन बाइनरी एडिशन वाली क्लास में हम ये चीज़ देख चुके हैं, तो अगर आपने वो वीडियो मिस की है तो प्लीज़ उसको जा करके देखिए। अगर हम, हम क्या करते हैं, डिफरेंस में हमारा क्या होगा, अगर हमारे तीनों ही बिट जीरो है तो हमारा डिफरेंस जीरो होगा, बोरो भी हमारा जीरो होगा। अब हमारी अगर इनपुट जीरो जीरो वन आती है तो हम क्या करेंगे, पहले ए से बी को सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो जीरो से जीरो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा जीरो आएगा। फिर जीरो से वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें एक बोरो लेना पड़ेगा। तो किसी भी बिट अगर हायर बिट से बोरो लेते हैं तो हमारा, क्योंकि बाइनरी का जो बेस होता है वो कितना होता है, टू, यानी कि अगर हम एक बिट को बोरो कर रहे हैं इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं, टू के मल्टीपल को बोरो कर रहे हैं। तो टू में से मतलब यानी कि दो में से एक गया तो हमारे पास कितना बचा, वन, तो इसका डिफरेंस हमारा वन आएगा, साथ में हमने एक बिट बोरो की है। इसी तरीके से जब हमारी इनपुट जीरो वन जीरो होगी तब हमारा डिफरेंस वन होगा, साथ में हमने एक बोरो लिया है, क्योंकि हमने ए से अगर बी को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो बी हमारा वन है, ए हमारा जीरो है, तो जीरो से वन को सब्ट्रैक्ट करने के लिए हमें एक बोरो लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी हमारा जो बोरो बिट है वो वन आएगी, डिफरेंस हमारा वन आएगा। अब हम अगर इनपुट लें जीरो वन वन तब हमारा क्या होगा, डिफरेंस हमारा जीरो आएगा, क्योंकि पहले हमने यहाँ से यहाँ पे एक बोरो लिया तो टू माइनस वन तो वन आएगा, वन माइनस वन जीरो, तो डिफरेंस जीरो, बोरो हमारा वन।
इसी तरीके से जब हमारी इनपुट वन ज़ीरो ज़ीरो होगी तो हमारा डिफरेंस वन, बोरो हमारा ज़ीरो। अगर इनपुट वन ज़ीरो वन है तो हमारा डिफरेंस ज़ीरो, बोरो हमारा ज़ीरो। अगर इनपुट वन वन ज़ीरो है तब डिफरेंस ज़ीरो, फिर से बोरो हमारा ज़ीरो। अगर हमारी तीनों इनपुट वन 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 है तब हमारा डिफरेंस की वैल्यू वन आएगी और बोरो हमारा वन आएगा। तो ये हमारा था सेकंड स्टेप किसी भी Combinational Circuit को डिज़ाइन करने के लिए। तो हम यहाँ पे क्या डिज़ाइन कर रहे हैं, यहाँ पे हम Full Subtractor Circuit जो है डिज़ाइन कर रहे हैं। तो Full Subtractor Circuit के लिए हमने ट्रुथ टेबल देखा किस तरीके से होगा। आउटपुट पे हमें मिल रहा है एक डिफरेंस, एक हमें बोरो। थर्ड स्टेप हमारा क्या था, राइट द लॉजिकल एक्सप्रेशन। तो यानी कि हमें लॉजिकल एक्सप्रेशन लिखना पड़ेगा अपनी दोनों की दोनों आउटपुट के लिए। एक आउटपुट हमारे पास क्या है, डिफरेंस, दूसरे आउटपुट हमारे पास क्या है, बोरो। तो अगर हम डिफरेंस या बोरो दोनों को ही एसओपी फॉर्म यानी कि सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्मेट में लिखें तो हमें वन कहाँ कहाँ पे मिला है, वन हमें डिफरेंस में मिला है, एक इस प्लेस पे, सेकंड यहाँ, थर्ड यहाँ, फोर्थ यहाँ पे। तो इस टाइम पे हमारी इनपुट की कंडीशन क्या क्या है, A bar B bar C, यहाँ पे हमारा क्या है, A bar B C bar, फिर हमारा A B bar C bar और लास्ट में हमारा ए बी सी। तो हमारा जो लॉजिकल एक्सप्रेशन क्या आएगा, इस तरीके से आएगा। इसमें हम क्या करेंगे, सी को कॉमन लेंगे, किस किस टर्म से, फर्स्ट एंड लास्ट टर्म से अगर हम सी कॉमन लें तो हमारा क्या बनेगा, A bar B bar plus A B into C. फिर जो जो मिड टर्म है उनमें हम सी बार कॉमन लेंगे, तो सी बार कॉमन लेके हमारा क्या बचा, A bar B plus A B bar, तो ये हम इंटू सी बार। अब हमारा अगर इस टर्म को हम क्या लिख सकते हैं, ए एक्स नॉर बी, और ए एक्स नॉर बी बी को हम क्या लिख सकते हैं, ए एक्स और बी बी का बार। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ए एक्स और बी का बार इंटू सी प्लस ये हमारा क्या है, ए एक्स और बी इंटू सी, तो ये हमारा इंटू सी बार। तो हमारा किस तरीके का फॉर्मेट बन गया ये, A bar B plus B bar A. तो इस तरीके का फॉर्मेट हमारा क्या होता है, XOR Gate का। तो इसका मतलब हमारा क्या है, हमारे आउटपुट क्या है, ए एक्स और बी एक्स और सी। तो ये हमारा डिफरेंस है। साथ में हमारा बोरो बोरो पे हमारा वन कब कब आया था, जब हमने ट्रुथ टेबल में देखा तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारी जो टर्म्स होंगी वो किस तरीके से लिखी जाएंगी, A bar B bar C plus A bar B C bar plus A bar B C plus A B C. अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट टू टर्म से हम ए बार कॉमन लें तो हमारा ये बचेगा। लास्ट में हम क्या करेंगे, लास्ट टर्म से बी सी कॉमन लेते हैं तो ए बार प्लस ए बनेगा, तो जिसकी वैल्यू हमेशा हमारी क्या होगी, हमेशा उसकी वैल्यू वन होती है। तो वन को हम वन इंटू कुछ भी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें आंसर हमारा वेरिएबल ही मिलेगा। तो हमारा किस तरीके से फॉर्मेट बना, ये हमारा यहाँ पे आया B C plus A bar into B X और सी। तो या फिर अगर हम यहाँ पे हमने क्या किया, कोई दो वेरिएबल लिए, साथ में जो थर्ड वेरिएबल था उसका बार इंटू जो दो फर्स्ट दो वेरिएबल लिए थे उनके बीच का क्या किया, एक्स और किया। इसी तरीके से अगर हम दूसरी से भी कर सकते हैं, यानी कि अगर हमने बी सी लिया है, कई बार हम ए सी कॉमन ले सकते हैं, तो इसी तरीके से हम इसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से चेंज करके लिख सकते हैं। यानी कि पहले दो वेरिएबल उठाने हैं, उनका मल्टीप्लाई करना है, प्लस जो रिमेनिंग वेरिएबल है उसका बार इंटू हमारा जो दो वेरिएबल हमने पहले लिए उनके बीच में एक्स और गेट को इम्प्लीमेंट करना है। तो ये हमारा क्या होगा, बोरो का आउटपुट होगा। या फिर हम इसको एक और फॉर्मेट में लिख सकते हैं। इस फॉर्मेट में हमारा क्या होगा, दो वेरिएबल लिए, उनमें से फर्स्ट वेरिएबल का बार यानी कि A bar B plus C, third variable जो आया उसका मल्टीप्लिकेशन किया किस, किसके साथ किया हमने, जो दो वेरिएबल लिए उनके एक्स नॉर के साथ। ऐसा ही हमने जब Full Subtractor पढ़ा था वहाँ पे हमने क्या पढ़ा था, A B plus C into A X और बी। यहाँ पे हमारा क्या चेंज आया, Full Subtractor के कैरी से और full, full sorry Full Adder के कैरी से Full Subtractor के बोरो में क्या डिफरेंस आया। यहाँ पे फुल बोरो जो Full Subtractor का बोरो है उसमें हमारा क्या आ जाएगा, जो पहला वेरिएबल है उसमें बार आएगा, साथ में जब हम इनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं थर्ड वेरिएबल के साथ तो यहाँ पे हमारा एक्स नॉर आएगा, वहाँ पे हमारा एक्स और था। तो ये चीज़ ध्यान में रख के चलनी है। एक फोर्थ वे भी है इसको लिखने का, अगर हम उसको वहाँ पे हमारा क्या था, जब हमने Full Adder पढ़ा था वहाँ हमारा क्या था कि मेजॉरिटी इनपुट सर्किट था। यहाँ पे उसी तरह वहाँ मेजॉरिटी इनपुट में क्या था, A B plus B C plus C A. अब हमारा क्या है, A bar B plus A bar C plus B C, यानी कि अगर हम कोई एक वेरिएबल लें यानी कि ए लें उसका बार, उसके बार से हमें रिमेनिंग दोनों को मल्टीप्लाई करना है, ए बार बी फिर दोबारा ए बार सी, लास्ट में जो दोनों वेरिएबल हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई कर देना। तो ये हमारा क्या होगा, बोरो का आउटपुट होगा। तो हमने लॉजिकल एक्सप्रेशन लिख लॉजिकल एक्सप्रेशन लिख लिया डिफरेंस का भी और बोरो का भी। अब हमारा फोर्थ स्टेप में क्या था, हमें इसको रिड्यूस करना था, यानी कि शॉर्ट फॉर्म में लिखना था, वो तो हमने एक्सप्रेशन लिखते लिखते ही कर लिया। तो हम direct fifth step fifth step हमारा क्या था, Combinational Circuit को डिजाइन करने का Implementation, यानी कि हम डायरेक्ट इंप्लीमेंट करेंगे। तो सपोज हम तीन वेरिएबल ले लेते हैं ए बी सी, तो हमारा डिफरेंस क्या मिला था, तीनों का एक्स और कर दे। तो हमारा क्या करेंगे, पहले ए और बी को एक्स और कराएंगे, उसकी आउटपुट को सी के साथ एक्स और कराएंगे, तो हमें हमारा डिफरेंस मिल जाएगा। साथ में हमारा बोरो क्या था, A bar B plus A bar C plus B C, यानी कि हमारा जो ए है उसका हमने यहाँ पे बार करा लिया, उसको हमने क्या के साथ मल्टीप्लाई किया, एक बार बी के साथ एक बार सी के साथ मल्टीप्लाई किया, साथ में हमने क्या किया, बी और सी को आपस में मल्टीप्लाई किया। तो अगर हम इसको ऐड कर दें हमारा क्या मिलेगा, हमें बोरो मिलेगा। तो ये हमारा था नॉर्मल Implementation. अगर हम Full Subtractor Circuit को डिफरेंट कंपोनेंट से डिजाइन करें, सपोज हम सिर्फ Half Subtractor का यूज करके बनाना चाहते हैं, तो अगर हम Half Subtractor से Full Subtractor को बनाना चाहेंगे तो हमें दो Half Subtractor लगेंगे, साथ में एक OR Gate का नीड होगा। अगर हम सिर्फ NAND gate से लगा बनाना चाहें तो हमें मिनिमम नाइन NAND gate यानी कि नौ NAND gate की ज़रूरत पड़ेगी। अगर हम NAND gate की जरूरत पड़ेगी, अगर NOR Gate से बनाना चाहें तो फिर से NOR Gate भी हमें नौ चाहिए होंगे, यानी कि नाइन NOR Gate की रिक्वायरमेंट होगी अगर हम सिर्फ NOR Gate से क्या बनाना चाहते हैं, Full Subtractor को। अगर हम Decoder से Full Subtractor बताना बनाना चाहते हैं तो हमारा एक सब एक Decoder लगेगा, वो कौन सा होगा, थ्री इंटू एट Decoder, साथ में हमें दो OR Gate का रिक्वायरमेंट होगा। इसी तरीके से अगर हम Multiplexer से डिज़ाइन करना चाहें तो हमें दो Multiplexer की रिक्वायरमेंट होगी, और वो कौन से Multiplexer होंगे, टू इंटू फोर Multiplexer. तो अभी हमने Combinational Circuit में Decoder और Multiplexer सर्किट नहीं पढ़ा है, तो जो Decoder और Multiplexer से डिज़ाइन है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन हम क्या पढ़ चुके हैं, Universal Gates में NAND gate, NOR gate ये सब पढ़ चुके हैं, Half Subtractor पढ़ चुके हैं। तो Half Subtractor से, NAND gate से और NOR gate से Full Subtractor का Implementation हम देखेंगे। तो अगर हम Full Subtractor को इम्प्लीमेंट करना चाहें यूजिंग Half Subtractor, तो हम किस तरीके से करेंगे। सपोज Half Subtractor में क्या करते हैं, हम दो बिट को, टू बिट को यानी कि ए से बी को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो हमने पहले दो इनपुट लगाई ए और बी, डिपेंड मतलब आप कुछ भी लगा सकते हैं, हमने ए बी लगाई है, आप पहले बी सी लगा सकते हैं, फिर सी ए लगा सकते हैं, कुछ भी। लेकिन हमने सपोज ए बी ले लिया, ए बी को हमने किसकी इनपुट में दिया, Half Subtractor के इनपुट में दिया। Half Subtractor का हमें क्या मिलता था, डिफरेंस हमें मिलता था ए एक्स और बी, ठीक है। अब हमें उसका डिफरेंस क्या मिलता था, ए बार इंटू बी, यानी कि जो फर्स्ट वेरिएबल है उसका बार इंटू सेकेंड वेरिएबल, ये हमें Half Subtractor में मिला। अब हमने क्या किया, यहाँ पे हमारा ए एक्स और बी मिल गया। अब हमने उसको क्या करेंगे, दूसरा Half Subtractor लेंगे, जो फर्स्ट Half Subtractor है उसकी एक आउटपुट लेंगे, फिर दूसरी जो इनपुट हम क्या लेंगे, डायरेक्ट सी को लेंगे। तो अब हमें यहाँ डिफरेंस में क्या मिलेगा, जो वेरिएबल है फर्स्ट वेरिएबल और सेकंड वेरिएबल का एक्स और मिलेगा हमें डिफरेंस पे, जैसे यहाँ पे मिला था। और इसके यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, पहला जो वेरिएबल है उसका बार इंटू सेकेंड वेरिएबल। तो हमारा पहला वेरिएबल यहाँ पे क्या है, ए एक्स और बी, तो यानी कि ए एक्स और बी का बार इंटू हमारा सेकेंड वेरिएबल हमारा क्या है, सी। तो ये हमारा क्या मिला हमें, इसकी आउटपुट सेकंड आउटपुट में मिला सेकंड Half Subtractor की। लेकिन ये तो हमारा डिजायर्ड बोरो नहीं है, तो हमें इसको थोड़ा मॉडिफाई करना होगा। इसमें हमें क्या करेंगे, अब हमें पता है ए एक्स और बी का जो बार होता है उसको हम किसके इक्विवेलेंट लिख सकते हैं, ए एक्स नॉर बी के। तो हमारा यहाँ पे क्या है, C into A X NOR B मिला हमें। अगर हम इसको किस में ऐड कर दें, ए बार इंटू बी, तो हमारा बोरो का एक्सप्रेशन क्या था, कोई वेरिएबल लिया उसका बार इंटू बी प्लस जो थर्ड वेरिएबल बचा वो इंटू जो पहले वेरिएबल लिए ए एक्स नॉर बी। तो ये हमारा क्या था, बोरो का एक्सप्रेशन था। तो हमें आउटपुट में हमें क्या मिल गया, बोरो। तो हमें क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी, दो Half Subtractor लगे हमारे साथ में एक हमारा एक OR Gate लगा। जब हमने क्या डिजाइन किया, एक Full Subtractor डिजाइन किया। तो ये हमारा Implementation था Full Subtractor का यूजिंग Half Subtractor. अगर हमें Full Subtractor को यूजिंग NAND gate डिजाइन करना है तो हमारा Implementation कुछ इस तरीके से होगा। लास्ट क्लास में हमने देख लिया था कि NAND gate से हम एक्स OR Gate किस तरीके से बनाते हैं। तो एक्स OR Gate बनाने के लिए हमारे पास क्या था, ये चार सर्किट, ये यानी कि चार इस तरीके से अगर हम फॉर्मेट में अपने NAND gate को लगाएं तो हमें आउटपुट में क्या मिलता था, जो दो इनपुट लगाई उनका एक्स और मिला। तो अगर हम यहाँ पे क्या दें, पहले दो इनपुट दें ए और बी, तो उसका आउटपुट हमें क्या मिलेगा यहाँ पे ए एक्स और बी। ये हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो स्किप किया तो प्लीज़ जा करके देख लिया, हमने पूरा अच्छे से सॉल्व किया हुआ है इस चीज़ को। अब हमें क्या करना है, लेकिन हमें डिफरेंस क्या मिलता है, हमें तीनों वेरिएबल का क्या चाहिए, एक्स और चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जो ये वाला आउटपुट आया इसको सेकंड तरीके, ये फिर से हमने क्या बना, एक एक्स और गेट बनाया। एक्स और गेट की इनपुट पे हमने क्या दिया, एक इस इनपुट को दिया और एक इसको दिया, तो यानी कि हमारा क्या हो जाएगा, अब हमारा डिफरेंस में हमें क्या मिलेगा, एक्स और मिलेगा किसका, ए एक्स और बी एक्स और सी। तो ये हमारा क्या मिल गया, हमें डिफरेंस मिल गया Full Subtractor का। अभी अब अगर हमें क्या करना है, अभी अभी अगर हमें इसका बोरो डिजाइन करना है, बोरो में क्या हमारा था, A bar B plus C into A X और बी, तो वो हमें कहाँ से मिलेगा, जो ये सेकंड वाला NAND gate है इसको और इस वाले जो एक्स और गेट के भी सेकंड वाले NAND gate को अगर हम किससे लगा दें, एक और NAND gate से लगा दें तो हमें हमारा बोरो मिलेगा। Full Subtractor में हमारा क्या था, हमने यहाँ से लिया था, इसको लिया था एक और इसको लिया था। ध्यान में रखिए इस बार हमने क्या लिया है, सेकंड वाले को लिया है। जब हमें फुल एडर बनाना है तो इसको लेना था और इसको लेना था। अगर Full Subtractor बनाना है तो इस वाले NAND gate का आउटपुट लेना है और इस वाले NAND gate के आउटपुट को हमें एक अलग से NAND gate से इम्प्लीमेंट कर देना, तो हमें हमारा बोरो मिलेगा। अब ये किस तरीके से किया, इसको सिंप्लीफाई भी देख लेते हैं किस तरीके से हुआ। तो बोरो का सिंप्लीफिकेशन हमारा क्या है, यहाँ पे हमें क्या मिला, जस्ट अ मिनट, अब हमें क्या मिला, यहाँ वाली इनपुट पे हमें क्या मिला था, दोनों जो ए और बी है उनका मल्टीप्लिकेशन, ए इंटू बी का बार। अब हमें यहाँ पे इस वाली में क्या मिला, सेकंड वेरिएबल हमारा क्या है, B into A into B के बार का होल बार। तो अब हमारा यहाँ पे क्या मिला, यहाँ पे मिला हमें B into A into B bar का बार। यहाँ पे हमें क्या मिला, हमारे पास दो वेरिएबल कौन कौन से, यहाँ पे एक सी है और एक हमारा ए एक्स और बी है। तो हमारा क्या मिलेगा, इसी तरीके से पहले वेरिएबल हमारा एक सी है, दूसरा हमारा क्या है, दूसरा वाला हमारा यहाँ पे क्या आएगा, सी इंटू ए एक्स और बी बार, एक एक्स और बी का होल बार। ठीक है, ये इस तरीके से हमारा आएगा, क्योंकि हमारे यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे हमारा ए एक्स और बी आया था, यहाँ पे सी आया था, हमें यहाँ पे क्या मिला, दोनों का मल्टीप्लिकेशन मिला, उसका बार मिला। अब इस जगह पे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे हमारा डायरेक्ट सी के साथ दोबारा से वो वेरिएबल मल्टीप्लाई होगा, उसका बार मिलेगा, और इस पूरे सिस्टम का होल बार, क्योंकि हमने इसको किस तरीके से इंप्लीमेंट किया है, NAND gate से इंप्लीमेंट किया है। अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो हमारा जो ऊपर वाला बार है ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा दोनों इंडिविजुअल पे, और साथ में जो पीछे मल्टीप्लिकेशन का साइन था वो एडिशन में चेंज हो जाएगा। तो हमारा क्या मिला, बी इंटू ए बी का bar plus C into C into A X और बी का बार। अब हमने क्या किया, क्योंकि ये जो बार था दोनों बार आपस में कैंसिल आउट हो गए, तो हमें इस तरीके से मिला।
अगर हम इसको आगे और सिंप्लीफाई करेंगे, इस वाले को अगर हम करना चाहें डिमॉर्गन्स लॉ से तो फिर से डिस्ट्रीब्यूट होगा और बीच का जो मल्टीप्लिकेशन का साइन था वो एडिशन में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो B into A bar plus B bar, इस तरीके से सी इस वाले बार को हटाएंगे तो सी बार प्लस ए, इसके ऊपर बार आएगा, यानी कि ए एक्स और बी है, एक्स ए एक्स और बी का बार हमारा ए XNOR बी हो जाता है। अगर हम इसको मल्टीप्लाई करें हमारा यहाँ पे क्या मिलेगा, A bar into B, B into B bar हमारा जीरो होता है हमेशा, तो उसको हम नेग्लेक्ट कर देंगे। हमें क्या मिला, A bar into B plus C, C C bar हमारा क्या होगा यहाँ पे नेग्लेक्ट हो जाएगा, तो सी का मल्टीप्लाई किसमें होगा, C into A X NOR B. तो यही हमारा क्या था, यही हमारा बोरो का रिजल्ट था। तो इसी तरीके से कितने नंबर ऑफ NAND gate की रिक्वायरमेंट हुई हमें यहाँ पे नाइन की, यानी कि नौ नंबर ऑफ उनके NAND gate की हमें रिक्वायरमेंट हुई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। तो nine number of NAND gate में हमारा क्या इंप्लीमेंट हो गया, Full Subtractor Circuit. अगर हम Full Subtractor Circuit को NOR Gate से डिजाइन करना चाहें तो सेम ही इंप्लीमेंट होगा, बस क्या ध्यान रखना है हमें NOR Gate से। तो अब हमें क्या करना है, जहाँ पे NAND gate थे वहाँ पे NAND gate से हमें रिप्लेस कर देना है NAND gate को NOR Gate से। तो अगर हमें इस तरीके से हमारा फिर से सर्किट बनेगा, पहले हमें क्या मिला, ये चार का कॉम्बिनेशन, दूसरा ये चार का कॉम्बिनेशन, तो यहाँ से इस चार से इस चार से हमारा क्या हो गया, डिफरेंस जनरेट हो गया। ठीक है, अब एक और चीज़ ध्यान रखने की बात है, वहाँ पे जब हमने NAND gate से डिजाइन किया था तो हमें यहाँ पे आउटपुट क्या मिलता था, ए एक्स और बी, लेकिन यहाँ पे हमें क्या मिलता है पहले ए XNOR बी, लेकिन अगर हम पूरा दोनों को साथ में कंबाइन करेंगे तो दोनों का हमें यहाँ पे एक्स और मिलेगा। तो यहाँ पे ए एक्स और बी, एक्स और सी हमें ये हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। तो अब हम देखते हैं हमारा बोरो किस तरीके से है। बोरो में भी हमें क्या करना है, फिर से सेकंड वाले NAND gate का आउटपुट, इधर वाले भी सेकंड वाले NAND gate का आउटपुट को फिर एक किस सॉरी सेकंड वाले NOR Gate के आउटपुट को, इधर भी सेकंड वाले NOR Gate के आउटपुट को हमने इनपुट पे लगाया किसके, अलग से एक NOR Gate के, तो हमें हमारा बोरो मिला। तो वो किस तरीके से मिला, यहाँ पे हमारा सपोज क्या था, यहाँ पे हमारा क्या मिला था, ए प्लस बी का बार, यहाँ पे हमारा क्या मिला, B plus A plus B का बार का होल बार, क्योंकि हमारा ये NOR Gate है। तो अगर हम इसको डिस्ट्रीब्यूट करें तो B bar into A plus B bar का बार, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमारा क्या बचा, B bar into A plus B, तो बी इंटू बी बार हमारा क्या होगा, जीरो होगा। तो हमारा हमें आंसर में क्या मिला, A into B bar, A into B bar, यानी कि हमारा first variable into second variable का हमें बार मिला। इसी तरीके से यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, फर्स्ट वेरिएबल हमारा क्या है, यहाँ पे फर्स्ट वेरिएबल जो यहाँ पे ए था बी था, और यहाँ पे हमारा क्या है, ए XNOR बी है, यानी कि ए एक्स और बी का बार, और दूसरा हमारा सी है, तो यानी कि हमारा क्या है, A X NOR B into C bar, और ए XNOR को हम ए एक्स और का बार लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हमें दोनों चीज़ यहाँ पे मिली, इन दोनों को हमने क्या किया, ऐड किया और उसका कॉम्प्लीमेंट ले लिया, तो हमारा बोरो मिलेगा। अगर हम इस बोरो को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहें तो बीच का एडिशन मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट हो जाएगा, इस तरीके से हमारा फॉर्मेट बनेगा।
अब इनको इंडिविजुअली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, तो इंडिविजुअली इस बार को हमने डिस्ट्रीब्यूट किया तो हमें क्या मिला, ए ए एक्स और बी बार का bar plus C into C bar का बार। तो अगर इस तरीके से ये, तो दोनों बार आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमें क्या मिला, ए एक्स और B plus C into A A bar plus B. अगर आपस में मल्टीप्लाई करेंगे इसको, अगर हम ओपन कर देते हैं तो हमारा क्या बनेगा, A bar into B plus A B bar plus C. आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या है, ये ए बार इंटू बी है तो ए बार से ए बार मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम ही रहेगा, दोनों दो बार ए बार को मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका मतलब क्या, हम एक बार भी लिख सकते हैं, तो हमें क्या मिला, ए बार इंटू बी। अब हमने यहाँ पे क्या किया, क्या किया, फिर से हमारा क्या, ए बार इंटू बी को बी में मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर से बी सेम रहेगा, तो अगर दो बार वेरिएबल लिखेंगे उसको एक ही बार हमने यहाँ पे कंबाइन कर दिया। अगर हम यहाँ से करें तो हमारा क्या मिलेगा, हमें यहाँ ए इंटू ए बार हमारा जीरो हो जाएगा और ए इंटू ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो ये हमारा यहाँ से हमें कोई भी टर्म नहीं मिलेगा। इसके बाद हम सी को डिस्ट्रीब्यूट करें तो हमें क्या मिलेगा, A bar into C plus B C. तो ये हमारा किसका था, ये हमने जब फोर्थ टाइप का बोरो का आउटपुट देखा था उसमें क्या गया, पहला वेरिएबल लिया उसका बाद उसको दूसरे के साथ मल्टीप्लाई प्लस उसी वेरिएबल को तीसरे वेरिएबल के साथ मल्टीप्लिकेशन प्लस दोनों जो अलग वेरिएबल थे बी और सी उनका मल्टीप्लिकेशन, तो ये हमारा बोरो मिल गया। डिफरेंस हमें मिल गया ए एक्स और बी एक्स और सी, बोरो हमें मिल गया A bar B plus A bar C plus B C. तो आज की क्लास को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। Thank you so much for watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe Square Root Academy. Thank you so much.